यह बस्ती के लटकुटा बस्ती नहीं टोला बोलते हैं यहां पर किता दिन से रा रहा है? 13 साल से यहां का रोट के इसी से क्या है? शोडी एन मीडम क्या की जी गई सब बाद जानके 13 साल से तो यही हो रहा है हर कोई आता है, पूशता है ग्रामिन पसलग निर्मान एक सरकारी उजना है इस उजना के अंतरगत पिसी सिरोड का निर्मान किया जाता है मुकारो जिला कोमिया परखन पंचाइट पलिहार गुरुजी के नया बस्ती लटकुटा में अभी तक पिशिस रोड का निर्मान नहीं किया गया है। यहां के अबादी 200 से अधीक है। यहां पर लोग 13 वर्षों से रह रहे हैं। पर अभी तक पिशिस रोड नहीं बनाया गया। ठीकने लगता कादो में पूरा। चैसे चलती है तो कादो में? गीर जाता है। यहां तो अभी कुछ सुधार आ गया है। नहीं तो इस तरह सा था कि बभू बेटी लोग निकलना मुस्किल था। हम लोग लड़का लोग खुद निकलने में इतना कष्ट होता था इस हाल था। अभी तो थोड़ा बहुत सधार आ गया है कि वहां पर हम लोग इंटा जो दिवाल बना हुआ है। उस दिवाल में चहड़ वरके जाते थे और अभी भी जाते है। निटी उटी काटके भरते हैं तो अभी नीचे हम लोग थोड़ा लेडिश लोग चल पाती है। हम लोग भी चलते हैं। फिर भी बारिश होता है तो बस सभ़ जाता है फिर वही हाल। परियास तो हम लोग लाष्टार करते रहें। अपली के संदर खास हुगारा पंचायत के पास रखें हैं बात को कितना बार रखें। लेगन अभी तब कोई पर नाम हम लोगों देखने मिला नहीं जैसे हैं। जहल रहें। तेरा साल से बस जहली रहें। अब क्या बली यही बात हम 15 साल से 13 साल से हम दोहरा रहें। लेगन कोई सुनता ही नहीं। मैं इसी समुदा में रहती हूँ। मैं और मेरे समुदा बना चाहते हैं कि जल्द से जल्द सरवेचर किया जाए और पिसी सरोड का नहीर्मान किया जाए। मैं तमाम विडियो देखने वाले दसकों से अफील करती हूँ कि गुमिया परखन के विकास प्राधिकारी स्री कमलेस नरायन के मुवाइल नंबर 7706704 पर कॉल कर तबाव बनाएं। मैं मन्जु राज गुमिया परखन जिला बुकारो जारखन से इंडिया अनहट के लिए।